हेलो बच्चों, आज हम लोग सीखने वाले हैं Mechanics का, Statics का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसे कहते हैं 2D Equillibrium. अगर मैं ब्रीफ में आपको Statics की जानकारी दूँ तो Statics में 2D Equillibrium, 3D Equilibrium, साथ ही साथ और भी मिसलेनियस टॉपिक्स भी होते हैं। मिसलेनियस टॉपिक्स कौन से होते हैं? Beam, compound beam, cables, trusses and frames. हम ये सभी टॉपिक एक एक करके इस मॉड्यूल में अलग-अलग चैप्टर में देखने वाले हैं। आज के चैप्टर का मकसद है कि हम लोग सीखेंगे क्या होता है 2D Equilibrium. शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बात दिमाग में याद रखें बच्चों। Mechanics बहुत आसान हो जाता है चीजों को सही तरीके से समझने के बाद। जो भी मैं बातें आप, जो भी मैं बातें आपको आज बताने वाला हूं वो बहुत सालों से सोची हुई, समझी हुई और सारे एग्जाम के पैटर्न और न्यूमेरिकल्स के वेरिएशन को समझते हुए आपके लिए देने वाला हूं। ये आपको शायद किसी किताब में इस तरह से ऑर्गेनाइज करके नहीं मिलेगी, तो बहुत ही ध्यान से सुनना और समझना। चलो शुरू करते हैं। टॉपिक है 2D Equilibrium. 2D Equilibrium का बेसिकली मतलब होता है जो ऑब्जेक्ट आपके प्लेन या फिर आपके पेपर पे भी दिखाई दे रहा है वो वैसा ही होगा, उसके थिकनेस या उसके डेप्थ के बारे में आपको सोचने की आवश्यकता नहीं है। 2D Equilibrium से पहले फ्रिक्शन में मैंने Equilibrium Condition के बारे में डिस्कस किया था, वही बात मैं एक बार फटाफट दोहरा देता हूं। Equilibrium Condition क्या होता है? अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ हो और उस पे कई तरफ से फोर्सेस लग रहे हैं, लेकिन फिर भी वो अगर मूव नहीं कर रहा, वो फिर भी अगर मूव नहीं कर रहा, मे बी वो मूव करना चाहता है, maybe it is on the verge of moving, but still if it is not moving it means it is stable and such object is said to be in equilibrium state. तो हम कहते हैं अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है या किसी के साथ कांटेक्ट में है लेकिन फिर भी मूव नहीं कर रहा तो वो एक Equilibrium स्टेट में है। अब ये हो गया कंसेप्चुअली। मैथमेटिकली इसका मतलब होता है उस पे लगने वाले सभी फोर्सेस एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं और साथ ही साथ उन फोर्सेस की वजह से अगर उस ऑब्जेक्ट पे मोमेंट लग रहा है तो सारे मोमेंट भी एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। तो हम उसे मैथमेटिकली लिखते हैं एज, अगर कोई ऑब्जेक्ट एक Equilibrium स्टेट में है तो उस पे लगने वाले सभी फोर्स एक्स डायरेक्शन में अगर होंगे तो उनका समेशन जीरो होगा, सभी फोर्सेस जो वाई डायरेक्शन में होंगे उनका भी समेशन जीरो होगा, और साथ ही साथ उस ऑब्जेक्ट का अगर किसी एक भी पॉइंट से या कोई भी पॉइंट से आप अगर मोमेंट ले लें तो मोमेंट की वैल्यू भी जीरो होगी। अगर कोई ऑब्जेक्ट ये तीनों भी कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है इसका मतलब वो Equilibrium स्टेट में है।
2D Equilibrium में जरूरी नहीं है आप ये तीनों भी इक्वेशन लगाएं, जहां पे जरूरत होगा वहीं पे मोमेंट लगाया जाएगा। मोमेंट के लिए हमें डिस्टेंस की जरूरत पड़ती है, क्योंकि मोमेंट का फॉर्मूला होता है फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस। जिन क्वेश्चंस में डिस्टेंसेस नहीं होंगे या जिन क्वेश्चन में रोटेशन नहीं हो रहा है, ऐसे केसेस में आपको मोमेंट नहीं लगाना होता, तो वहां पे हमारा ये दो इक्वेशन से ही काम बन जाता है। 2D Equilibrium में सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है free body diagram. Free body diagram भी हमने फ्रिक्शन चैप्टर में सीखा था, लेकिन हम यहाँ पे एक बार समझते हैं free body diagram क्या होता है। अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी सरफेस के साथ कांटेक्ट में है या उसको कोई स्ट्रिंग ने पकड़ के रखा है, कहीं उसे रखा गया है किसी फ्लोर पे, या किसी न किसी कंडीशन बस वो दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ में फंसा पड़ा है, तो वहां पे वो आपको अलग करना होता है, उसको सरफेस से दूर करना होता है, कॉन्टैक्ट से दूर करना होता है, स्ट्रिंग्स को हटाना होता है। और इस स्टेप को लगाने के बाद जो ऑब्जेक्ट बनता है, जो डायग्राम बनता है, उसे free body diagram कहते हैं, और शॉर्टकट में बोले तो FBD कहते हैं। तो हम FBD बनाएंगे किसी भी ऑब्जेक्ट का in this chapter and apply करेंगे उस पे Equillibrium Condition. ठीक है, चलो कुछ बातें समझते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है 2D Equilibrium के लिए। FBD बनाना अगर आपने ध्यान से किया, अगर आपको उसके सारे कंसेप्ट क्लियर है, तो 50% से ज्यादा काम हो जाता है। उसके बाद में तो सिर्फ इक्वेशन लगाना होता है। तो FBD बहुत ध्यान से बनाना पड़ता है। FBD बनाने के लिए मैंने आपके लिए कुछ पॉइंट्स लिस्ट डाउन किए हैं, जरा ध्यान से इनको सुनना और इन्हें याद कर लेना। कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले इन सभी पॉइंट्स को 2-3 बार दोहराना, समझना। हो सकता है सारी बातें आपके दिमाग में ना आए, कई बातें क्वेश्चन सॉल्व करते वक्त मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, तब और भी बेटर समझ जाएगा, लेकिन आप इन सभी बातों को ध्यान से सुने। चलो शुरू करते हैं। क्या पॉइंट्स रिमेंबर करने के लिए हैं? पहली बात, अगर किसी भी ऑब्जेक्ट का वजन दिया गया है तो उसका वजन आपको ऑब्जेक्ट के सेंटर पे बोलो या फिर सीजी पे आपको दिखाना होगा, और वजन कभी भी वर्टिकली डाउनवर्ड होगा, हमेशा एरो से नीचे की तरफ दिखाना पड़ेगा, चाहे सरफेस हॉरिजॉन्टल हो चाहे सरफेस इंक्लाइंड हो, ऑब्जेक्ट किसी भी ओरिएंटेशन पे हो, वजन हमेशा वर्टिकली डाउनवर्ड। ओके, पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, अगर कोई ऑब्जेक्ट किसी ग्राउंड या किसी दीवार के कांटेक्ट में है, किसी वॉल या ग्राउंड के कांटेक्ट में है, तो दीवार से उसे सेपरेट करने के बाद में उस दीवार से या उस ग्राउंड से लगने वाला रिएक्शन आपको ऑब्जेक्ट पे दिखाना होगा।
ये रिएक्शन हमेशा ऑब्जेक्ट के तरफ होगा, वो भी सरफेस से परपेंडिकुलर। क्वेश्चंस जैसे आएँगे और क्लैरिटी मिलेगी। ओके, ऑब्जेक्ट अगर किसी दीवार या फिर किसी ग्राउंड के कांटेक्ट में है तो आपको दिखाना होगा नॉर्मल रिएक्शन। नॉर्मल रिएक्शन का मतलब होता है परपेंडिकुलर रिएक्शन, एंड वो कभी भी ऑब्जेक्ट की तरफ होता है। It is always towards the object, it is always towards the object. Okay, third point, अगर कोई स्ट्रिंग लगाया गया है, कोई केबल लगाया गया है, तो उस केबल को हटाओ आप, और केबल को हटाने के बाद में उस केबल में टेंशन होता है, वो टेंशन आपको ऑब्जेक्ट पे दिखाना है। जैसे नॉर्मल रिएक्शन, जैसे अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है, मान लो अगर कोई ऑब्जेक्ट है, नॉर्मल रिएक्शन ऑब्जेक्ट की तरफ होता है, it is always towards the object. Cable अगर बांधा है तो आपको केबल अगर मान लो यहाँ पे बांधा है तो उस केबल को काट के केबल का टेंशन अवे फ्रॉम ऑब्जेक्ट दिखाना है। ये सबे हम लोग न्यूमेरिकल के साथ में और बेटर समझेंगे, लेकिन tension is always away, reaction is always towards and tension is always away. Okay, अच्छा, अगर दो ऑब्जेक्ट के बीच में केबल लगा है, दो ऑब्जेक्ट के बीच में स्ट्रिंग लगा है, ये मैं लिखा नहीं लेकिन आपके दिमाग में रहना चाहिए, दो ऑब्जेक्ट के बीच में अगर केबल या स्ट्रिंग लगा है तो आप केबल को काट के गायब कर दो, केबल का FBD मत बनाते बैठना, कोई जरूरत नहीं होती है। एक से ज्यादा केबल अगर होते हैं तो आप केबल की FBD भी बना सकते हैं। ओके, अगर एक से ज्यादा केबल जुड़े हैं तो, लेकिन अगर एक ही केबल है, दो ऑब्जेक्ट को पकड़ा है, केबल को गायब करो, केबल का टेंशन ऑब्जेक्ट से अवे, क्योंकि tension is always away and contact वाला रिएक्शन इज ऑलवेज टुवर्ड्स। ये मैं बार-बार दोहराऊँगा ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। अगर कोई बार या बीम उसका लेंथ नहीं दिया है तो उसे एल अज्यूम कर लेना जरूरत पड़ने पे, सिर्फ जरूरत पड़ने पे। मोमेंट के लिए हमें डिस्टेंस की जरूरत पड़ती है, तो कई बार डिस्टेंस दिया नहीं होता, तो आप क्या करें, आप एल अज्यूम कर लें उसका लेंथ, और वो लेंथ बाद में शायद कैंसिल हो जाता है, इसलिए आप अज्यूम करके आगे बढ़ सकते हैं। अगर दो सिलेंडर या स्फीयर आपस में कांटेक्ट में होंगे, दो सिलेंडर या दो स्फीयर आपस में कांटेक्ट में होंगे, तो ऐसे केस में जो रिएक्शन दिखाया जाएगा FBD में वो उन दोनों की सेंटर के अलोंग होगा। आपको उन दोनों की सेंटर को ज्वाइन करना है और रिएक्शन उनकी तरफ दिखाना है। मेरे बात पे भरोसा रखो, ये सारी बातें आज के सेशन में न्यूमेरिकल द्वारा कवर करने वाला हूं। नेक्स्ट, अगर कोई सर्कुलर सरफेस या फ्लैट सरफेस कांटेक्ट में है तो वहाँ पर रिएक्शन FBD में सरफेस, सरफेस से परपेंडिकुलर ऑब्जेक्ट पे दिखाना है, तो सरफेस से परपेंडिकुलर, और सर्कुलर पे दिखाना है तो उसके सेंटर के अलोंग। ये दोनों भी जस्टिफाई होनी चाहिए, मतलब सरफेस जो होगा फ्लैट उसको परपेंडिकुलर होना चाहिए और साथ ही साथ जो सर्कुलर ऑब्जेक्ट होगा उसके सेंटर के अलोंग होना चाहिए। ओके, प्रॉपर, प्रॉपर मतलब जैसे अगर एक सर्कल है, एक फ्लैट सरफेस है, तो इनको सेपरेट करके अगर FBD बनाया जा रहा है तो सर्कल पे रिएक्शन, सर्कल पे रिएक्शन टुवर्ड्स सेंटर की तरफ और फ्लैट सरफेस पे रिएक्शन कैसा, दोनों का देखो डायरेक्शन बराबर सेम तरफ से है, लेकिन फ्लैट वाले पे परपेंडिकुलर, सर्कल वाले पे टुवर्ड्स। ओके, अगर circular and edge surface contact में है, मतलब अगर कोई सर्कल या एज सरफेस कांटेक्ट में है, तो ऐसे केस में आप डायरेक्शन अज्यूम नहीं कर सकते रिएक्शन का। मैं एक लास्ट क्वेश्चन लूँगा, वहाँ पे कुछ क्लैरिटी दूँगा आपको आज के लिए इस टॉपिक पे, लेकिन यहाँ पे डायरेक्शन आप अज्यूम नहीं कर सकते, आपको रिएक्शन अज्यूम करना पड़ेगा किसी एक पर्टिकुलर अननोन एंगल अल्फा पे, ऐसा मान के चलो। ओके, ये बातें एक बार फिर से दोहरा देता हूँ। ऑब्जेक्ट का वजन हमेशा सीजी पे vertically downward, reaction due to wall और ग्राउंड अगर रहा, ओके, अगर कोई सरफेस से कोई ऑब्जेक्ट कांटेक्ट में है ऐसे बोल दो, या फिर कोई ऑब्जेक्ट किसी ग्राउंड पे रखा है ऐसे बोल दो, तो जो ऑब्जेक्ट होगा उस ऑब्जेक्ट की FBD पे रिएक्शन ऐसा होगा। कैसा होगा? ग्राउंड को परपेंडिकुलर कैसा होगा? ऑब्जेक्ट की तरफ होगा। ग्राउंड को परपेंडिकुलर एंड ऑब्जेक्ट की तरफ होगा। वॉल के केस में भी सेम लॉजिक लगा सकते हैं आप लोग। अगर आप वॉल के केस में बनाएँगे तो वही चीज मैं रीड्रॉ करने जा रहा हूँ जो भी बनाया था, यही ऑब्जेक्ट आप यहाँ पे ड्रॉ कर दो और वॉल से परपेंडिकुलर मतलब ये लाइन कैसा, towards the object, okay, towards the object. अगर कोई केबल या स्ट्रिंग है, कोई केबल या स्ट्रिंग अगर बांधा है, मतलब अगर कोई एक ऑब्जेक्ट है उसे केबल बांधा गया है ऐसे, केबल को काट दो, केबल को काट दो और ऑब्जेक्ट से अवे, ऑब्जेक्ट से अवे केबल का टेंशन दिखा दो। अवे एंड टुवर्ड्स दिमाग में जाना चाहिए। नेक्स्ट, कोई बार का लेंथ नहीं दिया तो एल अज्यूम कर लो। अगर दो सिलेंडर स्फीयर आपस में कांटेक्ट में है, अगर दो सिलेंडर स्फीयर आपस में कांटेक्ट में है, लेट अस से यहाँ पे ये जो दो बॉडी हैं इन्हीं को मैं अज्यूम कर लेता हूं, ये मान लो आपस में से कांटेक्ट में है, इनका सेपरेट FBD अगर बनाना है तो इनको अलग करो। इनको अलग करने के बाद में इनका जो सेंटर लाइन होगा बच्चों, इनका सेंटर लाइन के अलोंग ही, इनके सेंटर लाइन के अलोंग ही इस पे रिएक्शन यहाँ आएगा, इस पे रिएक्शन यहाँ आएगा एंड इस पे रिएक्शन यहाँ आएगा। It will always be towards and it will be along the center of both the objects. Okay? अगर कोई फ्लैट एंड सर्कुलर है तो इनको अलग करो, इनको ऐसे अलग करो और अलग करने के बाद में क्या करना है, इसका सेंटर और इसको परपेंडिकुलरिटी सेम रहेगी, इस पे टुवर्ड्स, इस पे भी टुवर्ड्स, फ्लैट को परपेंडिकुलर, सर्कल को टुवर्ड्स सेंटर, खत्म।
सर्कल और एज अगर है तो आप बोल नहीं सकते कि किस तरफ जाएगा रिएक्शन। मतलब अगर मैं यहाँ पे इसे इसे अलग कर दूं, इसे अगर अलग कर दूं, तो इधर से लगने वाला रिएक्शन आप नहीं कह सकते कि सेंटर की तरफ ही जाएगा। Not necessarily it will be always toward centre. दो केसेस में एकदम अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा, लेकिन अगर आपको कभी नहीं समझता है कहां जाएगा कैसे जाएगा, तो आप बस अज्यूम कर सकते हो कि मान लो भाई कोई रिएक्शन होगा, वो रिएक्शन आप ऐसे दिखा सकते हो, और वो रिएक्शन कोई तो एक एंगल अल्फा पे होगा, कोई तो एंगल अल्फा पे होगा। तो यहाँ पे आर भी अननोन होगा और अल्फा भी अननोन होगा, दोनों भी अननोन होगा, दोनों भी अननोन होगा। अभी तक क्या था, आप डायरेक्शन क्लियर कट बता पा रहे थे, इस केस में डायरेक्शन नहीं क्लियर कट बता पाएंगे। ये सब कुछ अगर आपके दिमाग में अच्छे तरीके से बैठा है तो आप 2D Equilibrium के क्वेश्चन कर पाएंगे। 2D Equilibrium के क्वेश्चन में कभी-कभी एग्जाम परेशान करने के लिए आपको रेंज के क्वेश्चंस भी पूछ सकता है। अगर क्वेश्चन रेंज के पूछ रहा है, मतलब कि भाई, अ, किधर से किधर तक वैल्यू होगी टेंशन की, तो आपको अलग-अलग केसेस में क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ता है। एक केस आपको मिनिमम का कंसिडर करना पड़ता है, एक केस आपको मैक्सिमम का कंसिडर करना पड़ता है, और आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाएंगे। क्वेश्चंस की बहुत वैरायटी बनाई जा सकती है। हमारा आज का मकसद है कि कोई जो सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स होते हैं वो अगर कांटेक्ट में हैं, उन्हें कैसे सॉल्व किया जाए अप्लाइंग ऑल दिस कंडीशंस, आज का ये टारगेट है। तो चलो कुछ क्वेश्चंस एक-एक करके सॉल्व करेंगे।